जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित सिन्हा है और themes in Indian history series के डिस्कशन में आपका स्वागत है। तो थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री में तीन पार्ट हैं, जिसमें से जो पहला पार्ट है ये हमने कंप्लीट कवर कर लिया है और इसमें हमने चार थीम या चार चैप्टर को डिस्कस किया है। इसमें पहला जो है ये हड़प्पन सिविलाइजेशन से संबंधित था, दूसरा हमने महाजनपद काल को समझा यानी ईयरली स्टेट और इकोनॉमीज़ को कवर किया। इसके बाद हमने किनशिप कास्ट एंड क्लास पर बात की, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। और लास्ट में हमने बुद्धिज्म, जैनिज्म और उनसे संबंधित एस्पेक्ट्स को कवर किया था, जो कि हमारा थीम फोर था। और इनके सभी वीडियो लेक्चर्स की जो कंप्लीट प्लेलिस्ट है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दे रहा हूँ, वहाँ से आप जा करके प्रत्येक वीडियो को चेकआउट करें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हर एक टॉपिक के साथ हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी कवर किया है जो यूपीएससी के डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं। नाउ इस वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे पार्ट टू को, और इसमें हमें क्या-क्या डिस्कस करना है। तो जो सेकंड बुक है इसमें थीम फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है और नाइन है, यानी इसमें पाँच चैप्टर्स हैं टोटल। तो जो थीम फाइव है इसमें हम ट्रेवलर्स पर बात करेंगे, because देखिए जो भी हिस्टोरियंस हैं वो ट्रेवलर्स के अकाउंट से काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट डेटा और इम्पोर्टेंट जो बातें बताई जाती हैं ट्रेवलर्स के पर्सपेक्टिव से वो काफ़ी ज़्यादा महत्व रखती हैं। तो वो हम कवर करेंगे किस तरीके से उनका सोसाइटी पर परसेप्शन रहा, और इसमें हम मेनली बात करेंगे टेन से सेवनटीन सेंचुरी के बीच के टाइम पीरियड की। अगला हमारा रहेगा Bhakti Sufi tradition, most important topic medieval history section के तहत अगर हम देखें तो, और काफ़ी सारे सवाल यहाँ से पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें थीम सेवन की, तो यहाँ से हर साल इस टॉपिक से सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। हम बात कर रहे हैं विजयनगर एम्पायर की, तो विजयनगर एम्पायर के बारे में समझेंगे और केवल हमारा डिस्कशन इसी बुक तक सीमित नहीं रहेगा। अगर हमारे टॉपिक की डिमांड रही तो एक्स्ट्रा चीज़ें, पेरिफेरल टॉपिक्स भी हम इसके साथ ही कवर करेंगे with UPSC previous year questions. और थीम एट में नेक्स्ट हम बात करेंगे जमींदारी सिस्टम की, और इसके अलावा महालवारी सिस्टम या जो अन्य सिस्टम है साउथ इंडिया के अंदर जो लगाए गए उन चीज़ों को समझेंगे। और इसके बाद जो थीम नाइन रहेगा हमारा, इसमें हम किनशिप एंड क्रॉनिकल्स पर बात करेंगे जो मुगल कोर्ट से संबंधित होगा, यानी सिक्सटीन टू सेवनटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड की बात हम कर रहे हैं। और यहाँ से क्वेश्चन भी ढेर सारे पूछे जाते हैं। अब देखिए इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ट्रेवलर्स के बारे अगर हम देखें, खास करके मेडिवल हिस्ट्री के ट्रेवलर्स, तो यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछे गए हैं और इन सभी क्वेश्चंस को कंपाइल करके हमने सिंगल वीडियो में कवर कर लिया है। और मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पे नोट डाउन करके आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया Telegram Channel के अंदर। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ट्रेवलर्स वाली वीडियो ज़रूर देखें। मैं अलग से भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दे रहा हूँ, वहाँ से भी आप ट्रेवलर्स वाली वीडियो पहले देखें। इससे आपको कंप्लीट ट्रेवलर्स की एक सूची के साथ हमने डिस्कस किया है और सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर किया है। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे? इस चैप्टर में हम बेसिकली ये बात करेंगे कि 10 से लेकर के 17वीं शताब्दी तक जो भी ट्रेवलर्स भारत में आए उनका हमारी इंडियन सोसाइटी को लेकर के किस तरीके का परसेप्शन था।
और इस वीडियो में जो हाईलाइटेड पार्ट की पीडीएफ है ये मैं Telegram Channel के अंदर डाल दूंगा, तो Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो देखिए स्टार्ट करते हैं फिर इस चैप्टर को। तो जैसा कि हमें पता है कि मेन हो या वुमेन हो, सभी ट्रेवलर करते ट्रेवल करते हैं। बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं वर्क के सर्च में या नेचुरल डिजास्टर वगैरह से बचने के लिए। व्यापार के रूप में भी बहुत सारे लोग ट्रेवलर करते हैं, या फिर धार्मिक यात्रा की बात हो गई, और मे भी कुछ लोग हैं जो एडवेंचर के तौर पर भी ट्रेवलिंग करते हैं। अब कोई भी पर्सन किसी नई जगह पे पहुंचता है तो बहुत सारी चीज़ें उन्हें अलग देखने को मिलती हैं। जैसे हो सकता है वहाँ का फिजिकल एनवायरनमेंट काफ़ी अलग हो या कस्टम लैंग्वेज, ये चीज़ें तो अलग ही होती हैं। हाँ, जैसे वो कहते हैं ना, कोस कोस में बदले पानी और सवा कोस में बदले वानी। तो न्यू जगह जाने पे लैंग्वेज, बिलीफ, प्रैक्टिस, ये चीज़ें अलग देखने को मिलती हैं। अब बहुत सारे जो डिफरेंसेस हैं ये लोग एडेप्ट भी करते हैं और मे बी उन्हें अगर हम हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से देखें तो उन चीज़ों को अकाउंट्स के तौर पे लिखते भी हैं और शामिल भी करते हैं। और अगर कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिले, अभी हम देखेंगे आगे ट्रेवलर्स के अकाउंट्स में कि अगर मुगल किंग या यूरोपियन किंग, इनमें क्या डिफरेंसेस हैं, ये चीज़ें भी कंपेयर की गई हैं ट्रेवलर्स के द्वारा। तो एक तरीके से कंप्लीट आपको डिस्कशन देखने को मिलेगा और काफ़ी बेहतर ढंग से आप सोसाइटी को समझ पाएंगे। हालांकि एक बात मैं स्टार्टिंग में ही बता दूं कि हर एक अकाउंट की तरह, हर एक बायोग्राफी की तरह यहाँ भी बहुत सारी चीज़ें एग्जैजरेट करके लिखी जाती हैं। देखिए जो हिस्ट्री के अंदर जो ट्रेवलर्स हैं उनकी जो अकाउंट सर्वाइव कर गई हैं वो अलग अलग सब्जेक्ट मैटर से डील करती हैं। मे बी किन्हीं ट्रेवलर का इंटरेस्ट अगर कोर्ट के अफेयर्स में रहा हो तो वो कोर्ट से संबंधित बातें या मुगल दरबार या जिस भी दरबार में वो पहुँचे उन दरबार से संबंधित बातें लिखेंगे। कुछ लोग रिलीजियस इशूज़ पे ज़्यादा ध्यान देते हैं तो रिलीजियस मुद्दों पर भी वो लिखते हैं। या कुछ लोगों को जैसे मोन्यूमेंट्स, आर्किटेक्चरल फीचर्स, इनमें काफ़ी अगर वो उत्सुक होते हैं तो इन विषयों पर भी लिखते हैं। एग्जाम्पल में अगर हम बात करें तो विजयनगर एम्पायर से संबंधित फिफ्टीन सेंचुरी के ट्रेवलर की बात की जा रही है, अब्दुल रजाक समरकंदी इनका नाम है। ये हैरात शहर से पहुंचते हैं विजयनगर एम्पायर और विजयनगर के बारे में काफ़ी कुछ लिखते हैं। बहुत डिटेल में हम बात करेंगे अब्दुल रजाक समरकंदी के अकाउंट्स के बारे में। फिलहाल आपको ये ध्यान रखना है कि अब्दुल रजाक समरकंदी किस किंगडम को विजिट किए हैं, विजयनगर को, क्योंकि ऐसे सवाल ढेर सारे पूछे जाते हैं जहां पे आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि बताइए कि कौन सा ट्रेवलर किस एम्पायर को या किस किंगडम को इन्होंने विजिट किया था। इसके अलावा अगर हम कुछ केसेस में ये भी बात करें तो ट्रेवलर्स काफ़ी दूर जगहों पे नहीं जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम मुगल एम्पायर में बात करें तो मुगल एम्पायर के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो एम्पायर के विदिन ही ट्रेवल करते हैं और उनके चीज़ों को भी ऑब्जर्व करते हैं। और मे बी देखिए एक अगर किंगडम है तो इस किंगडम के अंदर भी अलग अलग कस्टम होंगे, तो अलग अलग जो कस्टम है या अलग तरीके के रीति रिवाज हैं, इन चीज़ों को भी नोट डाउन करने का काम किया जाता है काफ़ी सारे ट्रेवलर्स के द्वारा।
दोस्तों लेक्चर आपको बहुत ध्यान से सुनना है because and में हम काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं, तो उनमें आप देखिएगा आपके कितने सवाल ठीक हुए हैं। तो देखिए इस चैप्टर में मेनली हम तीन, अ, तीन ट्रेवलर्स के बारे में बात करने वाले हैं। पहला अल बरूनी के विषय में। अल बरूनी का नाम आपने जरूर सुना होगा, ये उज़्बेकिस्तान से ग्यारहवीं सदी में भारत आते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इब्न बतूता की, जो मोरक्को से भारत आते हैं तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में। और हम अंत में बात करेंगे बर्नियर की। बर्नियर के बारे में भी आपने ज़रूर सुना होगा, ये पेशे से एक डॉक्टर थे, सेवनटीन सेंचुरी में मुगल दरबार में ये आते हैं। देखिए अल बरूनी का उद्देश्य ये था कि वो अपने वर्क को इस तरीके से डिस्क्राइब करते हैं कि ये एक मदद होगी उन लोगों के लिए जो रिलीजियस क्वेश्चंस को डिस्कस करना चाहते हैं as a repository of information. चूँकि ये ट्रेवलर्स काफ़ी दूर से ट्रेवल करते हुए आते हैं, इसलिए बहुत केयरफुल होते हैं अपने अकाउंट्स में और बहुत ही ध्यान से ये चीज़ें रिकॉर्ड करते हैं। अब देखिए यहाँ के जो ऑथर हैं या यहाँ के जो ट्रेवलर हैं जो एक ही एरिया में रहते हैं और वो दूसरे स्टेट या दूसरे जगह पे अकाउंट्स लिखते हैं, तो उन्हें तो बहुत सारी चीज़ें लगती हैं कि ये तो डे टू डे का पार्ट है या रूटीन मैटर है। बट जो काफ़ी दूर से आए हैं, दो हज़ार तीन हज़ार किलोमीटर दूर से अगर यात्री पहुँचे हैं, तो उन्हें ये चीज़ें नॉर्मल रूटीन की भी जो चीज़ें हैं वो चूँकि उनके एरिया से काफ़ी अलग है, तो इन चीज़ों को बहुत ही मेटिकुलसली नोट डाउन किया जाता है। दोस्तों यहाँ से कुछ फैक्चुअल चीज़ें शुरू होंगी और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनमें आपको बहुत सारी चीज़ें नोट डाउन भी करनी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अल बरूनी की। अल बरूनी के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है इसका नाम है किताब उल हिंद। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है किताब उल हिंद, और किताब उल हिंद जो है ये अरबी भाषा में लिखी गई है, अरबी भाषा में। पहली चीज़ तो यही आपसे पूछ ली जाती है कि बताइए किताबुल हिंद किस लैंग्वेज में लिखी गई है, तो अरबिक में लिखी गई है। यहाँ पे आपको फारसी यानी पर्शियन से कंफ्यूज नहीं करना है, because ये अरबिक में है तो बहुत बार डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। सो ब्रीफ पहले अल बरूनी के बारे में बात कर लेते हैं। अल बरूनी का जन्म नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ। कहाँ पे? ख्वारिज्म में। ख्वारिज्म आज के डेट में उज़्बेकिस्तान में है और ख्वारिज्म अपने आप में काफ़ी फेमस लर्निंग सेंटर था और अल बरूनी को आप कह सकते हैं कि one of the best education मिली उस टाइम के हिसाब से, और उन्हें बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान था, जैसे सिरिक, अरबिक, पर्शियन, हिब्रू, संस्कृत, बहुत सारी भाषाएँ यहाँ पे अल बरूनी की आती थी। He was a very learned man. और इसके बाद हालांकि उन्हें ग्रीक नहीं आती थी, बट जो प्लेटो या अन्य जो ग्रीक फिलोसोफर हैं इनके वर्क से ये वेल वर्स्ड भी थे। और क्योंकि देखिए जो ग्रीक फिलोसोफर हैं जैसे प्लेटो हो गए या उनसे संबंधित अन्य जो ग्रीक फिलोसोफर हैं, इन्होंने जो बुक्स लिखी हैं उनका जो अरेबिक ट्रांसलेशन है ये इन्होंने पढ़ा था, इसलिए इन्हें ग्रीक जो वर्क हैं इनके बारे में भी ज्ञान था। अब एक हज़ार सत्रह ईस्वी की बात है जब सुल्तान महमूद, हम बात करें महमूद गजनवी की, जो गजनवीद एम्पायर से अपना संबंध रखते थे, महमूद गजनी ख्वारिज्म को अटैक करते हैं और इसके बाद अपने साथ बहुत सारे स्कॉलर्स को लेकर के आते हैं कहाँ? गजनी, और अल बरूनी जिसमें से एक होता है। तो यही सवाल पूछा जाता है बहुत बार एग्जाम्स में कि अल बरूनी किसके साथ गजनी पहुंचते हैं, तो गजनवीद एम्पायर के सुल्तान सुल्तान महमूद के साथ। और जब ये गजनी पहुंचते हैं एज अ होस्टेज के रूप में, बट धीरे धीरे उन्हें ये शहर पसंद आने लगता है और वो अपने जीवन का सारा कह ले समय आप अपने डेथ तक का समय जो है ये गजनी में ही बिताते हैं, सत्तर साल की उम्र तक।
अब गजनी में ही अलबरूनी को इंडिया के बारे में इंटरेस्ट डेवलप होता है और ये अनयूजुअल नहीं था because Sanskrit works जैसे एस्ट्रोनॉमी से संबंधित हो गए या जो मैथमेटिक्स में संस्कृत के वर्क्स थे या जो मेडिसिन से संबंधित थे, इन्हें अरबिक में ट्रांसलेट किया जाता था एट्थ सेंचुरी के बाद से ही। और जब पंजाब गजनवीद एम्पायर का पार्ट बना तो लोकल पॉपुलेशन के साथ काफ़ी सारा इंटरेक्शन बढ़ गया, जिससे एक तरीके से म्यूचुअल ट्रस्ट और अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो गई। अलबरूनी का काफ़ी बड़ा समय ब्राह्मण प्रीस्ट स्कॉलर्स इनके साथ डिस्कशन में गुजरा और इन्होंने संस्कृत भाषा भी काफ़ी सीखी और रिलीजियस और फिलोसॉफिकल टेक्स्ट को स्टडी करने में काफ़ी सारा समय दिया। हालांकि उनकी इटिनरी तो क्लियर नहीं है, यानी किन जगहों पे उन्होंने ट्रेवल किया, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली पंजाब और उनसे संबंधित नॉर्दर्न इंडिया के पार्ट को काफ़ी अच्छे से ट्रेवल किया अलबरूनी ने। अब देखिए सवाल आपसे कहाँ से पूछा जाएगा। अल बरूनी बहुत सारी भाषाएं जानते थे, तो इन्होंने बहुत सारे संस्कृत वर्क को ट्रांसलेट भी किया, जिसमें पतंजलि की जो ग्रामर का वर्क है उन्हें भी अरेबिक में ट्रांसलेट किया। अब देखिए ये जब मैं, ये जब मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ Telegram Channel पे, आप जा करके जब इसे डाउनलोड करेंगे तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ये आइकन है, तो जब आप इसे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इस तरीके से ये सेलेक्ट हो जाएगा और इसके बाद जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैंने लिखी है इसे आप जरूर पढ़ लें, because ये मैंने खुद से लिखी है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने लिखी है। जैसे महाभाष्य जो है ये एक संस्कृत ग्रामर है, किनके द्वारा लिखी गई है? पतंजलि के द्वारा। किस पर बेस्ड है? तो पाणिनि की जो संस्कृत ग्रामर की बुक है अष्टाध्यायी, इस पर बेस्ड है। तो ये आपसे पूछा जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर दिया, because यहाँ पे केवल लिखा गया है कि ये पतंजलि का वर्क ग्रामर पे। तो किस वर्क की बात की जा रही है? ये बात की जा रही है महाभाष्य की। और इन्होंने क्या किया, तो यूक्लिड का जो वर्क था, यूक्लिड एक ग्रीक मैथमेटिशियन थे, यूक्लिड प्रमेय के बारे में आपने पढ़ा होगा मैथमेटिक्स के अंदर, तो यूक्लिड के भी वर्क्स को ट्रांसलेट किया गया संस्कृत में, किनके द्वारा? तो ये किया गया है अल बरूनी के द्वारा। तो एक तरीके से कह लें इन्हें संस्कृत भाषा का अच्छा ज्ञान हो गया था, इस वजह से ये इन वर्क्स को भी ट्रांसलेट करने में सक्षम रहे। दोस्तों जो अरेबिक लिटरेचर है ये ट्रेवल लिटरेचर के रूप में ऑलरेडी एग्जिस्ट की, ऑलरेडी एक्सेप्ट किया जा चुका था। तो इसी यही रीज़न है कि जो अल बरूनी के वर्क्स हैं ये दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में भी उस समय तक पढ़े गए। अ, अगर हम जैसे फिफ्टीन सेंचुरी से पहले भी देखें तो बहुत सारे हिस्सों में पढ़े गए थे। और ये सहारा डेजर्ट की बात कर लें या हम वोल्गा रिवर तक की, ये जो लिटरेचर है ये अलग-अलग, अ, लैंड्स के साथ डील करते हैं। दोस्तों ना बात करते हैं किताब उल हिंद की। तो देखिए अल बरूनी ने बुक लिखी है किताब उल हिंद, किस भाषा में लिखी है? अरबिक भाषा में। ये सिंपल भाषा सिंपल अरबिक में लिखी गई है और ये एक काफ़ी बड़ा टेक्स्ट है because इसमें 80 चैप्टर्स देखने को मिलते हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये एक तरीके का ऐसा बुक है जिसमें अलग-अलग मुद्दों पर डिस्कशन किया गया है। इसका जो थीम है ये काफ़ी वाइड है और रिलीजन की आप चाहे बात कर लें या फिलोसॉफी की, फेस्टिवल की, एस्ट्रोनॉमी की, अल्केमी की, इवन अल्केमी भी इंक्लूडेड है जिसमें अलग-अलग तरीके के, अ, जो टूल्स हैं उससे संबंधित डिस्कशन किया गया है, चाहे वो सोशल लाइफ हो गया या अलग-अलग तरीके के रीति रिवाज हो गए, वेट किस तरीके का यूज किया जाता था, आइकोनोग्राफी, मेट्रोलॉजी, हर तरीके की चीज़ों पर डिस्कशन किया गया अल बरूनी के द्वारा।
जनरली जो अल बरूनी है ये एक डिस्टिंक्टिव स्ट्रक्चर को अडॉप्ट करते हैं हर चैप्टर में। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि सबसे पहले ये क्वेश्चन लिखते हैं अल बरूनी और इसके बाद उस पर डिस्कशन करते हैं एक तरीके से सांस्कृतिक ट्रेडिशन के आधार पर, और कंक्लूड भी बहुत अच्छे से करते हैं। मतलब एक प्रॉपर मेंस का आंसर लिखा जा रहा है, सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछते हैं, उसके बाद फिर एक डिस्क्रिप्शन देते हैं और लास्ट में वो कंक्लूड करते हैं अदर कल्चर के साथ कंपेयर करके। तो कंक्लूजन भी बिल्कुल प्रॉपर है। और आज के डेट में अगर स्कॉलर्स हम देखें तो वो भी आर्ग्यू करते हैं कि मे बी उनका इंक्लिनेशन काफ़ी ज़्यादा मैथमेटिक्स की तरफ रहा हो, खास करके ज्योमेट्री की तरफ। इस वजह से इन्होंने बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया है प्रिसीजन पर और प्रेडिक्टेबिलिटी पर। मतलब सारी जो फैक्ट्स हैं और जो सारी चीज़ें हैं ये बहुत ही ध्यान के साथ लिखी गई हैं। अब अलबरूनी, जैसा कि हमने बात कही कि ये अरबिक में लिखते थे और ये इन्हें पता था कि काफ़ी दूर दराज के लोग भी इनके वर्क्स को पढ़ेंगे, इस वजह से इन्होंने इस तरीके की सिंपल लैंग्वेज रखी और ये फेमिलियर भी थे ट्रांसलेशन के साथ संस्कृत, पाली और प्राकृतिक टेक्स्ट जो अरबिक में ऑलरेडी लिखे गए थे। अब देखिए यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बॉक्सेस वैसे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो जो टर्म हिंदू है ये ओल्ड पर्शियन वर्ड से डिराइव किया गया है, कब? सिक्स्थ फिफ्थ सेंचुरी बीसी में। और हिंदू किस चीज़ को रेफर किया जाता था? तो ये रेफर किया जाता था उस रीजन को जो कि सिंधु रिवर के ईस्ट में है। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा बात मैंने जो ऐड करी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो the term Hindu is derive from a Persian word, earlier it was not used for religious connotation. तो ये स्टार्टिंग में रिलीजियस कोनोटेशन के लिए नहीं बल्कि ईस्ट इंडस रिवर के ईस्ट के लोगों को रेफर किया जाता था, ईस्ट के रीजन को रेफर किया जाता था। तो अरब्स के द्वारा आगे चल के अल हिंद कहा जाने लगा और एट the end ये हिंदी में तब्दील हो गया। और बाद में जब टर्क्स आए तो इन्होंने इंडस के ईस्ट के लोगों को हिंदू के रूप में रेफर किया और फिर बाद में हिंदुस्तान के रूप में ये जाना जाने लगा। और भाषा कौन सी कहलाई? हिंदवी कहलाई। और देखिए ये जैसा कि मैंने बताया, कोई भी एक्सप्रेशन चाहे वो हिंदवी हो, हिंदुस्तान हो या हिंदू हो, इन टर्म्स का यूज रिलीजियस आइडेंटिटी के तौर पे नहीं किया जाता था। दोस्तों एक बात और यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं हिस्ट्री में, खास करके अगर आप सिविल सर्विसेज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखेंगे तो ऑलवेज के साथ स्टेटमेंट फ्रेम किया जाता है। तो यहाँ पे जैसे आप कोई भी फैक्ट पढ़े, जैसे अल बरूनी ने एक डिस्टिंक्टिव स्टाइल को अपनाया है, तो ये चीज़ हमेशा ट्रू नहीं है, राइट। तो ये चीज़ अलग से NCERT अगर मेंशन कर रही है, not always लिख रही है, तो इस चीज़ पे आपको ध्यान देना है कि ऐसी बातों में एक्सेप्शन भी हैं। दोस्तों नाउ हम बात करेंगे अनदर ट्रेवलर की, इनका नाम है इब्न बतूता। ये काफ़ी फेमस ट्रेवलर हैं और इनकी जो बुक है इनका नाम है रिहला। बुक का क्या नाम है? रिहला। और ये बुक किस भाषा में लिखी गई? अरबिक में। तो दो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं और ध्यान रखना है आपको दोनों के विषय में। सबसे पहले हमने अल बरूनी के बारे में डिस्कस किया कि अल बरूनी की बुक का क्या नाम है, ये आप ही को ध्यान रखना है, किताबुल हिंद।
जबकि अगर बात करें इब्न बतूता की तो इनकी बुक का क्या नाम है? रहला। किस भाषा में? अरबिक भाषा में। और ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग बुक है और ये भी बहुत ही डिटेल्ड बुक है। और फोर्टीन सेंचुरी के सोशल और कल्चरल लाइफ को ये बुक डिस्कस करती है। और अगर हम इब्न बतूता के पर्सनल लाइफ की बात करें तो मोरक्को के यात्री थे, जन्म कहाँ? टेंगियर में हुआ और इन्हें भी काफ़ी अच्छा एजुकेशन मिला। इनकी एक्सपर्ट एक्सपर्टीज़ थी इस्लामिक रिलीजियस लॉ या सरिया में। और इब्न बतूता जो है, इन्हें लिटरेरी और स्कॉलिस्टिक एजुकेशन मिली जब वो काफ़ी कम उम्र में थे तभी। अब इन्हें ट्रैवलिंग का काफ़ी शौक था और इन्होंने जो एक्सपीरियंस गेन किया था ट्रैवलिंग के थ्रू, ये भी इन्होंने अपनी बुक्स में इनकलकेट किया है। और इंडिया पहुँचने से पहले जो जब ये तेरह सौ बत्तीस तैंतीस के बीच भारत पहुँचते हैं, इससे पहले ही ये मक्का और अन्य जगहों में भी जैसे सीरिया, इराक, पर्सिया, यमन, कई सारे देशों में ये ट्रेवल कर चुके होते हैं ऑलरेडी। और इसके बाद ये सेंट्रल एशिया के थ्रू जब सिंध पहुँचते हैं, कब? 1333 में। और इसके बाद ये सुनते हैं उस टाइम पे दिल्ली के जो सुल्तान होते हैं मोहम्मद बिन तुगलक, यानी इंडिया में तुगलक वंश का शासन होता है। तो ये बात पहले आपसे पूछी जाती है बहुत बार कि इब्न बतूता किसके टाइम पे भारत आते हैं। तो जब इब्न बतूता भारत आते हैं उस टाइम पे दिल्ली की गद्दी पे सुल्तान कौन होते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक। तो जो मोहम्मद बिन तुगलक हैं, ये इनकी स्कॉलरशिप से, इनके नॉलेज से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होते हैं और इन्हें काजी के रूप में या जज के रूप में दिल्ली के अपॉइंट कर देते हैं। और ये काफ़ी सालों तक इस पोजीशन में रहते हैं, लेकिन कुछ फिर मिसअंडरस्टैंडिंग इनके बीच हो जाती है और इवन इन्हें प्रिजन में यानी जेल में भी डाल दिया जाता है। एक बार जब ये मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है तो सुल्तान फिर इन्हें चाइना के रूप में, चाइना भेजते हैं एज एन सुल्तान के एनवॉय के रूप में। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है डायरेक्टली कि बताइए मोहम्मद बिन तुगलक किन्हें भेजते हैं, या डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि किन्हें चाइना में एनवॉय के रूप में भेजा जाता है। तो नाम आपको ध्यान रखना है किनका, इब्न बतूता का। इब्न बतूता और भी कई जगहों पे ट्रेवल करते हैं, जैसे मालाबार कोस्ट ये पहुंचते हैं और मालाबार से फिर ये मालदीव्स आते हैं, जहाँ पे ये 18 मंथ तक काजी के रूप में कार्य भी करते हैं और इसके बाद ये इवेंचुअली श्रीलंका के लिए प्रोसीड कर जाते हैं। और इसके बाद एक बार और ये मालाबार कोस्ट में पहुँचते हैं और इसके बाद मालदीव में, और फिर ये चाइना में चले जाते हैं और इसके बाद ये सुमात्रा से एक सीप लेते हैं और अनदर सीप के बाद ये चाइनीज़ पोर्ट टाउन पहुँच जाते हैं। अब चाइना में भी ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल करते हैं और फाइनली ये 1347 में डिसाइड करते हैं वापस घर लौटने का। और इनके जो अकाउंट्स हैं इन्हें कंपेयर किया जाता है मार्को पोलो के अकाउंट्स के साथ। मार्को पोलो कौन थे? मार्को पोलो भी एक यात्री थे जो कि चाइना विजिट करते हैं कब? लेट थर्टीन सेंचुरी में। मार्को पोलो कहाँ से थे? इटली से। इब्न बतूता ने बहुत सारी बातें बताई हैं, जैसे उनके अकॉर्डिंग 40 दिन लगते हैं मुल्तान से दिल्ली में और 50 दिन लगते हैं सिंध से दिल्ली में। डिस्टेंस जो है दौलताबाद से दिल्ली की ये 40 दिन में कवर की जा सकती है। अब ये फैक्ट्स वगैरह आपको बिल्कुल भी याद नहीं रखने, बट एक जनरल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इवन जो डिस्टेंसेज हैं उनके बारे में भी डिस्कस किया गया इब्न बतूता के द्वारा। वैसे भी अगर आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो हाईलाइटेड पार्ट से ही पूछे जाएंगे, जिन पार्ट्स को मैंने हाईलाइट किया है।
देखिए, इब्न बतूता जिन्होंने रहला लिखी है, अगर इनके ट्रेवलिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो ये कोई बहुत अच्छा, बहुत सुखद नहीं रहा है। रॉबर्ट्स वगैरह इकलौता खतरा नहीं था, बल्कि और भी कई सारे इन्हें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। जैसे पहले तो ये कि ये होमसिक पड़ जाते हैं, यानी इन्हें अपने घर की बहुत याद आने लगती है, एक तरीके से बीमार हो जाते हैं। और इसके बाद ये रहला का अगर हम एक एक्सपर्ट देखें तो यह भी बताया गया इनके द्वारा कि सबसे पहले इन्हें फीवर के फीवर आ जाती है और फिर ये इसके बाद अपने वीकनेस से भी परेशान रहते हैं और इन्हें काफ़ी लोनलीनेस का भी सामना करना पड़ता है। तो इस तरीके से अगर स्टेटमेंट के बेस में पूछा जाए कि इब्न बतूता ने डिस्कस किया है अपने बुक्स में कि उन्हें बिल्कुल जो इंडिया के रोड्स थे ये बिल्कुल रोबर फ्री थे, तो ऐसे स्टेटमेंट हमेशा गलत होंगे और ऐसे क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। हालांकि अन्य ट्रेवलर के बारे में पूछा गया, बट ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, तो यही आपको ध्यान रखना है। और वैसे भी ट्रेवलिंग आज से आप काफ़ी हज़ारों साल पहले की बात करें या काफ़ी सौ सालों पहले, तो डेफिनेटली ट्रेवलिंग्स में काफ़ी ज़्यादा रिस्क होंगे और रॉबर्स की बात है तो ये हमेशा ही देखने को मिलेंगे किसी ना किसी रूप में। जब ये मुल्तान से दिल्ली ट्रेवल कर रहे होते हैं तो इनके कारवां को अटैक किया जाता है और बहुत सारे इनके जो फेलो ट्रेवलर्स हैं इन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती है और जो ट्रेवलर सर्वाइव कर जाते हैं, जिनमें इब्न बतूता भी शामिल थे, ये काफ़ी बुरे तरीके से ज़ख्मी होते हैं। अभी जैसा कि हमने देखा इब्न बतूता ने बहुत एक्सटेंसिवली ट्रेवल किया है और जब ये एट the end वापस मोरक्को पहुंचते हैं तो वहाँ के लोकल रूलर इशू करते हैं इंस्ट्रक्शन कि इनकी जो स्टोरीज़ हैं इन्हें रिकॉर्ड किया जाएगा। तो इब्न बतूता के एक्सपीरियंसेस को लिखने के लिए किन्हें अपॉइंट किया जाता है? इब्न जुजई को। अब ये नाम I don't know how to pronounce, but ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए फिर इब्न बतूता की जो स्टोरीज हैं या उनके जो रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं उन्हें लिखने के लिए किन्हें डिप्यूट किया जाता है, तो इब्न जुजई को। देखिए इब्न बतूता के नक्शे कदम अन्य कई सारे यात्री आते हैं और अपने एक्सपीरियंसेस को लिखते हैं, जिनमें कुछ नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर हम बात करें अब्दुल रजाक समरकंदी की, तो ये साउथ इंडिया को विजिट करते हैं फोर्टीन फोर्टीज़ में। इसके बाद नाम आता है महमूद वली बल्खी का, जो ये ट्रेवल करते हैं सिक्सटीन ट्वेंटीज़ में, और शेख अली हजीन जो कि नॉर्थ इंडिया पहुंचते हैं सेवनटीन फोर्टीज़ में। अब देखिए ऐसे ट्रेवलर्स की क्रोनोलॉजी के बारे में आपसे डेफिनेटली एक अच्छा टफ नेचर का क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है, जहां पे आपसे इन तीनों ट्रेवलर्स का नाम दिया जाएगा और क्रोनोलॉजी के रूप में सेट करने को कहा जाएगा। तो एक ब्रीफ आइडिया आपको होना चाहिए इससे संबंधित। और इनमें जो कुछ ऑथर हैं ये इंडिया से काफ़ी ज़्यादा फैसिनेट होते हैं। जैसे अगर हम बात करें महमूद बल्खी की, तो ये एक तरीके से सॉर्ट ऑफ संन्यासी भी बन जाते हैं कुछ टाइम के लिए। और बाकी जो अन्य ट्रेवलर हैं जैसे शेख अली हजीन हो गए, ये डिसअपॉइंटेड होते हैं और इवन इंडिया से डिस्कस्टेड भी होते हैं, because ये एक तरीके से एक्सपेक्ट करते हैं कि इन्हें काफ़ी अच्छी ट्रीटमेंट मिलेगी और बहुत सारे जो है इंडिया को एक लैंड ऑफ वंडर्स के रूप में देखते हैं बहुत सारे ट्रेवलर्स।
दोस्तों, अभी तक हमने मेनली अल बरूनी और इबन बतूता से संबंधित डिस्कशन किया है, बट ढेर सारे सवाल यूपीएससी के द्वारा पूछे गए हैं। बट हम नेक्स्ट वीडियो में उन क्वेश्चंस को पहले डिस्कस करेंगे और इसके बाद हम फ्रांसिस बर्नियर पर डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ तक आप इंपॉर्टेंट चीज़ें नोट डाउन कर लें ताकि आप काफ़ी आसानी से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आंसर को कर पाएँ। और उम्मीद है आपको ये वीडियो सीरीज़ हेल्पफुल लग रही होगी। आपने राय अथवा विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा करें और वीडियो सीरीज़ से अगर आपको हेल्प मिल रही है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिले। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।